दोस्तों गड़ेश तूर्ती से पहले आप देख लीजिए बाजार जो है वह सच चुके हैं और प्यार इसे गन्नु भाईया हम सब के घरों में आने के लिए तैयार है क्या रेटी भाईया यह पी-ओ-पी के हैं या मिट्टी के हैं यह पी-ओ-पी यह जिसी अच्छा मिक्स बनाए है आप शूपते लेंगे अच्छा इसलिए और वैसे भी बहुत पानी किर रहा है बार्स ही आ रही है हां हां हुआ है कर दो कर दो कर दो है है कि यह बहुत अच्छे लग रहा है लेकिन वही है ना मैं इतने दिन पूजा करके और यह हमारे गाउं की दुकान जो है वो सच चुकी है हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब और मैं आप सब को बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ और सबसे पहले तो मैं आप सभी को गडेश चतूर्थी की शुपकामनाइ whisk परईयोशड परव की शुपकामनाइ के साथ है जो जयन ओ का महापर्व पर sporик परव है और हमारे साथ आज हम घाओं के मंदिर में बैठे हुए हैं और मेरा बहुत मन् तो आज हम अपने वीडियो में आचारे जी से यह जानना चाह रहे थे सबसे पहले कि आचाहरे जी आप हमें यह बताईए कि गणेश जी की स्थापना उठक ली श्यूब महुरत जन्म दोफैर के समय हुआ था इसलिए सर्वत्तम मुहुर्त तो दोफैरी होता है और इस जो गनेश चतुर्थी जो आ रही है कल उस गनेश चतुर्थी को दोफैरी या गनेश बोले जाते हैं क्योंकि उनकी दौफर में इस्थापना होती है तो सर्वस्त्रेश्ट मुहुर्त लगवक 11 बजे से और 2 बजे के मध्ध का जो महुरत है वो अति उत्तम महुरत है अच्छा गणेश जी को की जो इस्थापना की जाती उसका विधान क्या होता है किस विधान के तुरू क्या क्या प्रक्रिया होती है जिसके तुरू हमें इस्थापित करना चाहिए देखिए गणेश एक ऐसे देवता है जो किसी भी पूजन के प्रारंभ में या किसी भी मांगलिक क्रत के प्रारंभ में गणेश पूजन से ही किसी भी प्रक्रिया का प्रारंभ होता है और ये तो फिर चोकी गणेश जी का उत्सम है तो गणेश जी की पूजन के लिए सबसे पहले व्यक्ति एक सुन्दर चोकी का निर्मान करें उस चोकी के ऊपर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं और उस लाल रंग के कपड़े के ऊपर एक तरफ घी का दीपक जलाएं एक तरफ सुन्दर तामे के पात्र में कलस स्थापन करें उसके पस्चात मद्ध में गणेश जी को स्थापित करें और फिर सबसे पहले गणेश जी का ध्यान करके दे हुए इसनान कराएं चंदन चावल अक्षत से पूजन करें माला इत्यादी लगाएं भगवान को दूबा विसेश प्रिये है गणेश को दूबा चड़ाएं उसके पस्चात फिर लड़ू इत्यादी का मोदक भोग जैसे लगता है मोदक का भोग लगावें और मोदक भोग के पस्चाद फिर आरती प्रार्थना इत्यादी करके गणेश जी को मनाए ये दस दिन गणेश जी के अती मंगल दाई है और जो मनुस्त गणेश जी का उतसब मनाता है इन दस दिनों में उनकी इसाधना करता है ऐसा माननेता है कि अन तो में देखते हैं कि गावण में तो जो हो सामोहिक गणेश की स्थापना होती है लेकिन शहरों में जो है पर्टिकुलर हर घर में घणेश ची बठाये जाते हैं और आजकल कॉलोनी में घणेश जी बिठाने की भी प्रताय स्टार्ट हो गई है तो क्या हमें हर घर में बिठाना चाहिए या फिर सामुहिक तोर पर बिठाए तो भी हमें उतना ही फल मिलता है पहले क्या था पूर्व काल में जो गणेश जी सामुहिक लोग बैठाते थे आपसी सामंजस्ट और समरस्ता का एक भाव गणेश जी के प्रती लोगों का होता था चूंकि गणेश जी तो प्रत्य घर में बैठने चाहिए इसलिए वो भी आवश्यक हैं कि हम अपने जीवन मे गणेश उत्सब मनाएं और गणेश जी सब के ऊपर खूब क्रपा करें इसलिए गणेश उत्सब में प्रत्य घर में गणेश जी की मूर्ती स्थापित हो लेकिन सामुहिक रूप से भी एक संदेश जाता है कि हम समरस्ता का सब के प्रती बैभार करें और बहुत पहले की प बड़े से बड़े बुराईयों को भी दूर किया जाता था और सब लोग आपस में मिलकर के खूब हिल मिलकर के वैवार रूप में ये तेवहार मनाते थे इसलिए समरस्ता का एक संदेश है कि सब लोग सामुहिक रूप से गड़े सुथ सम्में सम्मलेत हों बजन कीरतन इत सब मनाया जाता है बहुत अच्छा लगा मुझे आपकी बाते सुनकर कि एक सामुहिक सम्रस्ता का प्रतीक है इसलिए सामुहिक तोर पर हमें बिठाना ही चाहिए तो हम उम्मीद करते हैं कि इस बार के गड़ेश जी जो है बहुत हर शुल्लास के साथ हम मनाएंगे और दाएक अध्भुत महत्व है जो आजकल मूर्तियां अंद्रबान की जा रही है प्योपी इत्यादी की उनका कोई सास्त्रों के विधान नहीं मिलता है लेकिन मृतिका की मूर्ति का अथवा गोवर की प्रतिमा बनाकर के गड़ेश जी की यह दिपूजन की जाए तो है अति जल भी सुच्छ नहीं रह पाता है अबवित्र हो जाता है अस्वच्छ हो जाता है और मृति का की प्रतिमा जीए भूल जाती है give और इती मंगल दॆई यह कैसे गणेशी होते हैं कि मैंने पहले कभी सुना नहीं यह एक क्रिया होती है जब कभी साल में दो चार वार रभी पुख या गुरु पुख योग आता है उसमें अकवगे की जड़के गणेश जी बनवाए जाते हैं सफेद अकवगा के जिने स्वेतार्क गणेश कहते है और वो प्रतेग मनो कामना को पूर्ण करने के लिए समर्थ हैं उनकी विशेश अर्चन होती है विशेश पूजन होती है अब कभी अफशर मिलेगा तो हम आपको दरसन कराएंगे उस मूर्ती का और फिर सिंदूर से लेपन करके उनको सुब मुहुर्त में उनका अर्चन कि किया जाता है वो विशेश कामनाओं की पूर्टी के लिए होते हैं तो दोस्तों आपने सुना कि इसका विधान क्या है इसका शुब महुरत क्या है और पंडित जी ने हमें बहुत ही अच्छे उसरल शब्दों में बहुत इस विधान के बारे में बताया और अकववा की इस जी विराज जाएंगे और साइंकाल से ही बच्छों के उससा प्रारम हो जाएंगे कभी रंगोली प्रतियोगता के माध्यम से और छोटे-छोटे बाल कलाकारों का उत्साह बर्दन हम लोग करने की कोसिस करेंगे उसके पस्चाद फिर महिला मंडल का भजन कारीक्रम और भी महंदी, डान, सित्यादी, प्रतियोगताय करके हम ग्रामबासियों के जो नए-नए बच्चे हैं उन सब को इस धार में कारीक्रम से जोड़ करके और सांस्कृत कारीक्रमों में भी प्रवेश कराएंगे ऐसे सब उत्सब हैं हमारी परंपरा से जुड़ने का, हमारी संस्कृति से जुड़ने का, हमारी विरासत से जुड़ने का एक बहुत ही अच्छा कहना चाहिए माध्यम है ये गडेश उस्सव और आप भी खुब धूम से मनाईए, पंडिश जी ने हमें शुब महुरत के बारे में बता ही दिया है और सारे वेगन जो है वो लीकर चले जाते हैं और मेरा तो उन्हें बिठाने का मन इसली नहीं करता कि उनको दस दिन बाद छोड़कर आने में मुझे बड़ा कश्ट होता है मुझे लगता है वो हमेशा सांत में ही रहे इसलिए मैं बड़ा आगे पीछे होती हूंने देख लीजिए जो बहुत ही द्यान से सुन रहे हैं क्योंकि अब यह बहुत इगरली वेट कर रहे हैं कि और वो गाय माता भी आ चुकी है देखिए वह भी दर्शन करने के लिए यहां आती है और वह यहां पर प्रशाद खाती है और फिर उसके बाद जाती है और यहां पर